Hello friends, welcome to Technical Tuner. अभी जस्ट इसे मैंने रिसीव किया boat airdopes 71 और जस्ट बॉक्स को मैं खोल के ही रखा हूँ और ये उसका बिल, और ये डायरेक्ट मैंने boat वेबसाइट से मैंने परचेज़ किया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटली ये आ, सील पैक किया हुआ है। तो ये एक अनबॉक्सिंग वीडियो है, क्या क्या इसके अंदर में मिलता है सब कुछ हम लोग इसमें देखेंगे। और इसका मेन पर्पस जो मेरा लेने का था वो है कॉल क्लैरिटी। मैंने बहुत जगह से इसका फीडबैक भी मुझे मिला है कि हाँ, इसमें कॉलिंग का जो क्लैरिटी है बहुत अच्छा है, बोथ साइड में सुनने में और जो रिसीव कर रहा है उस साइड में भी सुनने में कोई दिक्कत नहीं होता है। तो पैकेट कुछ इस तरह से देखने को मिलता है, airdopes 71 यहाँ पे लिखा हुआ है और कुछ जो हाईलाइट पॉइंट यहाँ पे है, प्ले टाइम 40 आवर्स, 6 मिलीमीटर का ड्राइवर्स यहाँ पे लगा हुआ है। आपको लग रहा होगा कि छोटा है लेकिन काफ़ी अच्छा साउंड ये करता है। और बीस्ट मोड यहाँ पे है, तो जो म्यूज़िक लवर्स है उनके लिए ये airdopes काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो तो यहाँ पे आपको एक सी टाइप चार्जिंग कॉर्ड आपको मिल जाता है, कुछ एक्स्ट्रा बड्स मिल जाता है डिफरेंट साइज़ के, और इसके अंदर में आपको वन ईयर का मैन्युफैक्चरिंग वारंटी आपको यहाँ पे मिलता है। कैसे क्लेम करना पड़ेगा यहाँ पे डिटेल सब लिखा गया है, और एक यूज़र मैनुअल है, ठीक है, यहाँ पे। और यहाँ पे आपका साउंड कॉल क्वालिटी इशू अगर कुछ है तो आप यहाँ पे इस, पढ़ के इसको सॉल्यूशन यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या क्या इसमें है। ईयरबड कंट्रोल इशू अगर कुछ होता है, वॉइस कॉल इशू अगर होता है, तो यहाँ पे छोटा-छोटा जो बेसिक पॉइंट जो है, जो इशूज़ है सॉल्व करने के लिए यहाँ पे इसका सोल्यूशन दिया हुआ है। तो काफ़ी अच्छा चीज़ एक यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे earbud issues, earbud issues, sound call quality issues अगर कुछ आता है तो यहाँ पे आप कर देख सकते हैं। तो डिवाइस में सीधा आते हैं तो यहाँ पे जो डिवाइस है बहुत ही छोटा सा एक पोर्टेबल पैकेट में आता है, बॉक्स में आता है, देख सकते हैं। ये आ रहा है, मतलब मुट्ठी में टोटली आ जा रहा है, बहुत ही कॉम्पैक्ट है, काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे कुछ एलईडी मार्क्स मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, और अंदर में ओपन करते ये चार्जिंग यहाँ पे ब्लू लाइट्स और रेड लाइट में ये ब्लिंक कर रहा है, मतलब पेयरिंग मोड में ऑलरेडी ये है। तो इसको निकालते हैं और ये मैग्नेटिक है, ठीक है, ये गिरेगा नहीं, ये अगर उल्टा करते हैं तो ये गिरेगा नहीं, ठीक है। लगाने से यहाँ पे टोटल कितना चार्ज है तो यहाँ पे दिखाएगा। तो यहाँ पे फोर एलईडी जल रहा है, मतलब ये फुल चार्ज है, उस हिसाब से ये स्लॉटिंग किया गया, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा है, पोर्टेबल है और इतना छोटा चीज़ में बैटरी का जो लेवल है वो भी आपको दिखा रहा है, तो अच्छा चीज़ है। बिल्ड क्वालिटी की अगर बात करूँ इस बॉक्स का तो काफ़ी अच्छा है, एकदम रोबस्ट टाइप का है, कॉम्पैक्ट है बहुत। बैक साइड में सी टाइप चार्जिंग पोर्ट आपको मिल जाता है। और airdopes का जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है। नॉइज़ कैंसिलेशन का पॉइंट यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर चार्जिंग पॉइंट दिख रहा है और यहाँ पे एलईडी पॉइंट एक यहाँ पे दिया गया है, तो काफ़ी अच्छा है। और नीचे में एक माइक्रोफोन का पॉइंट यहाँ पे दिया गया है। तो अभी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। आ, पहला जो ड्रॉबैक और वन एंड ओनली ड्रॉबैक जो मुझे लगा कि इसमें आप वॉल्यूम कंट्रोल नहीं कर सकते, मतलब डिवाइस से वॉल्यूम कंट्रोल करने का कोई ऑप्शन नहीं है। जो मीडिया डिवाइस है, मतलब आपका जो मोबाइल है, वहीं से आपको वॉल्यूम को कंट्रोल करना पड़ेगा, ठीक है। एक तो ये हो गया और यही एक मुझे डाउन साइड मुझे लग रहा है। जो बीस्ट मोड कहा गया है वो बेसिकली गेमर्स के लिए है। अगर बीस्ट मोड में आप इसको शिफ्ट करते हैं तो क्या होगा, जो लेटेंसी है, ठीक है, वो एकदम मिनिमाइज हो जाएगा। और एक जो चेंजेस मैंने देखा, अगर आप कोई गाना सुन रहे हैं बीस्ट मोड में तो वॉल्यूम का जो साउंड का जो एनहेंसमेंट है या क्लैरिटी बोल सकते हैं, जो क्वालिटी है, बहुत ज़्यादा बेटर है कंपेयर टू नॉर्मल साउंड, ठीक है। अच्छा, फिर हो गया कि आप 10 मिनट इसको चार्ज करेंगे तो 120 मिनट तक ये आपको सपोर्ट दे देगा, कंटिन्यू गाना आप सुन सकते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी मुझे अच्छा लगा। 300 हंड्रेड एम एच का बैटरी आप यहाँ पे आपको मिल जाता है और ये 5.2 ब्लूटूथ वर्जन ये सपोर्ट करता है, तो काफ़ी अच्छे से ये पेयर भी हो जाता है। पेयरिंग करने में कोई भी दिक्कत नहीं हुआ है। और जो earbuds है वहाँ पे आपको 40 एम एच का बैटरी ईच में आपको मिलता है, मतलब 40 M H, forty M H, okay. और केसिंग में आपको 300 हंड्रेड एम एच का मिलता है। इसका जो नॉइज़ कैंसिलेशन जो टेक्नोलॉजी यूज़ किया है काफ़ी बढ़िया है। जिसको मैंने फ़ोन किया था उससे भी मैं पूछा तो एकदम क्लियर, क्रिस्टल क्लियर साउंड आ रहा है। अगर रेंज का बात करूं तो काफ़ी वाइड रेंज में ये इसको आप यूज़ कर सकते हैं, मतलब लॉन्ग डिस्टेंस में मेरे पास फायरबोल्ट का ऑलरेडी मेरे पास है तो वो पॉकेट में रखते ही ब्रेकिंग चालू हो जाता है, इस टाइप का है। लेकिन ये ऐसा नहीं है कि मैंने अपना जो लिविंग रूम है वहाँ पे मैंने टोटली चेक किया तो काफ़ी अच्छे से ये परफॉर्म करती है। एक बहुत बढ़िया ऑप्शन जो मुझे देखने को मिला कि आप इस डिवाइस को रीसेट कर सकते हैं। बहुत सारे टी डब्ल्यू एस जहाँ पे रीसेट करने का कोई ऑप्शन नहीं है, तो अगर इनकेस कुछ प्रॉब्लम आपको मिलता है तो रीसेट करने का प्रोसेस मैनुअल में दिया गया है। कुछ नहीं है, लीड को ओपन करके जो फ़ोन में आप पेयर कर कर रखें, पहले तो वहाँ पे अनपेयर कर देना है, फिर लीड को ओपन करके इस पोजीशन में रखना है, पाँच सेकेंड तक दोनों टी डब्ल्यू एस को एक साथ पकड़ना है और फिर यहाँ पे फ्लैशिंग चालू होगा और आपका डिवाइस रीसेट हो जाएगा। फिर लीड को बंद करके एटलीस्ट फाइव सेकेंड रखना, फिर आप ओपन करके इसको यूज़ कर सकते हैं, तो आपका जो डिवाइस है वो टोटली रीसेट हो जाएगा। तो ये काफ़ी, ये फैसिलिटी काफ़ी मुझे यहाँ पे अच्छा लगा। आ, फिर हो गया इसमें जो बीस्ट मोड एक्टिवेट करने के लिए जो राइट जो टी डब्ल्यू एस वहाँ पे आपको long press for three second करना है तो आपका बीस्ट मोड ऑन हो जाएगा। सिमिलरली अगर ऑफ करना चाहते हैं तो तीन सेकेंड के लिए राइट वाला जो ईयरबड है वहाँ पे आपको प्रेस करना है, ठीक है। अगर गूगल वॉइस असिस्टेंट अगर आप ऑन करना चाहते हैं तो लेफ्ट वाला में आपको थ्री सेकेंड की होल्ड करना है तो गूगल असिस्टेंट खुल जाता है और काफ़ी अच्छे से ये परफॉर्म करता है, ठीक है। लॉन्ग डिस्टेंस में भी चेक है, एकदम एक्यूरेट गूगल असिस्टेंट काम कर रहा है। गूगल असिस्टेंट से आप कॉलिंग भी कर सकते हैं, कॉलिंग कट कर सकते हैं, कॉलिंग को आप हैंग कर सकते हैं, कॉलिंग को आप रिजेक्ट कर सकते हैं यहाँ से।
उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप सिंगल टैप दोनों में अगर करते हैं तो गाना चालू हो जाएगा और सिंगल टैप करने से गाना पॉज हो जाएगा। नेक्स्ट गाने में जाने के लिए राइट ईयरबड जो है वहाँ पे डबल क्लिक करना पड़ेगा। जो प्रीवियस गाना है वहाँ पे डबल क्लिक करने से जो लेफ्ट ईयरबड है डबल क्लिक करने से प्रीवियस गाने में शिफ्ट हो जाएगा। तो यही इसका फ़ंक्शन है और इसको टोटली वाटर प्रोटेक्शन इसका मतलब ये नहीं कि पानी में आप इसको यूज़ कर रहे हैं, एकदम बिल्कुल भी ऐसा मत कीजिए और हाई टेम्परेचर में इसको यूज़ मत कीजिए। तो इतना ही दोस्तों। आ, इसके बारे में और कुछ अगर सवाल आपके पास है तो आप पूछ सकते हैं। तो वीडियो को यहीं पे कंप्लीट करते हैं। Thanks for watching Technical Tuner and keep watching Technical Tuner.
I'm overheated.